Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ matar paneer की ये शानदार रेसिपी, जो कि बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सभी को पसंद होती है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। लाइक और शेयर करने का कोई चार्ज नहीं है, आप लोग लाइक बड़ी कंजूसी से करते हो। तो आइए matar paneer की ये शानदार रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे देखकर आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। matar paneer बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो बड़ी साइज़ की प्याज, जिसको कि मैंने रफली कट कर लिया है। दो बड़ी साइज़ की टमाटर, इसे भी मैंने रफली कट कर लिया है। 10 से 15 लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा। खड़े मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच जीरा, एक हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो साबुत लाल मिर्च, आप तीन से चार भी ले सकते हैं, एक तेज पान का पत्ता। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए है ये मटर के दाने, ये लगभग 250 से 300 ग्राम है। आप हरी फ्रेश मटर लें, उससे आपका matar paneer अच्छा बनेगा। ये होममेड पनीर है, ये लगभग 150 ग्राम है, इसे मैंने घर पे बनाया है। होममेड पनीर की रेसिपी मैं आपको पिछले वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ। आप देख सकते हैं हमारा पनीर कितना शानदार बना है। इसे मैंने दूध की मलाई से बनाया है। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म होगा, सबसे पहले हम इसके अंदर डालेंगे ये लहसुन की कलियाँ। हमें इन सबको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हमें सिर्फ हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए और इनका कच्चापन निकल जाए, इतना ही पकाना है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये प्याज। इन्हें भी हल्का सा सॉफ्ट होने तक ही पकाना है, इनका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। मुश्किल से दो से तीन मिनट तक हमें इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है। जैसे ही हमारे प्याज सॉफ्ट हो जाएंगे, हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये रफली चॉप्ड किए हुए टमाटर। हमें टमाटर बिल्कुल रेड कलर के लेना है, इससे हमारी ग्रेवी का कलर भी बहुत अच्छा लगेगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये टमाटर। अब हम इसे भी लगभग दो से तीन मिनट तक चलाएंगे। उससे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे ये आधा चम्मच नमक, जिससे कि हमारे टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब हम कढ़ाई का ढक्कन लगाकर इसे लगभग चार पाँच मिनट के लिए सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, जब तक ये सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन हटाकर एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारे टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हुए या नहीं। हमारे टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और प्याज भी। अब हम जल्दी से गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इन सबको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इन्हें फैन के नीचे लगभग पाँच से दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे।
जैसे ही हमारे प्याज और टमाटर ठंडे हो जाते हैं, हमें इन्हें मिक्सर में पीस लेना है। अच्छा सा गाढ़ा पेस्ट रेडी करना है इसका। ये देखिए, मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए फ़ैन के नीचे रख दूँगी। अब हम इसी ऑयल के अंदर हमारी सब्ज़ी बनाएँगे। ये देखिए, मैंने इसका एक गाढ़ा पेस्ट रेडी कर लिया है। सबको मिक्सर में चला लिया अच्छे से। हमारा ऑयल वापस गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये सारे खड़े मसाले। खड़े मसालों को थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये लाल मिर्च पाउडर। मैंने यहाँ पर डेढ़ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं, आप जितना तीखा खाते हैं। एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक। हम इसमें आधा चम्मच नमक इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि आधा चम्मच नमक हम ऑलरेडी पहले डाल चुके हैं टमाटर के साथ। अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं बहुत ही सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है बेसन। जी हाँ, बेसन, क्योंकि बेसन ही वो इंग्रेडिएंट है जिसकी वजह से हमारी ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी और टेस्टी लगेगी। होटल और रेस्टोरेंट में अक्सर ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए बेसन ही यूज़ किया जाता है। अब हम इसे थोड़ा सा पकने देंगे। हमें बहुत ज़्यादा देर इसे नहीं पकाना है क्योंकि हमारे मसाले सारे कच्चे हैं, लाल मिर्च पाउडर और ये, वरना ये जल जाएँगे। हम इसमें अब जल्दी से ऐड कर देंगे ये हमारा पेस्ट या ग्रेवी। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक कप के करीब ये पानी। इसी मिक्स का, मिक्सर के अंदर हम इसे अच्छे से हिलाकर डालेंगे। अब हम इसे अच्छे से हिलाएँगे और इसे लगभग पाँच से दस मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, जब तक कि इसका सारा ऑयल सरफेस पर ना आ जाए। हमें इस जगह कोई जल्दबाजी नहीं करनी है क्योंकि इसी के ऊपर हमारे matar paneer का टेस्ट वो डिपेंड करेगा। इसके अलावा हमारा matar paneer दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा क्योंकि उसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसे लगभग पाँच से दस मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। हमें इसे बीच-बीच में चेक भी करते रहना है। ये देखिए, इसे लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। एक बार हम ढक्कन हटाकर चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत ऑयल इसके सरफेस पर दिखाई देने लगा है। अभी ये पूरी तरह से नहीं पका है। अभी पाँच मिनट और हम इसे पकाएँगे ढक्कन लगाकर। एक बार हम इसे अच्छे से हिला लेते हैं। वापस हम इसका ढक्कन लगाकर पाँच मिनट और पकाएँगे।
ये देखिए, इसे लगभग पाँच से दस मिनट हो चुके हैं पकते हुए हमारी ग्रेवी को। आप देख सकते हैं हमारा ग्रेवी का जो ऑयल है सारा सरफेस पर आ चुका है और हमारी ग्रेवी पहले से काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। इसका मतलब ये है कि हमारी ग्रेवी पूरी तरह से कंप्लीट है। अब हम इसे एक बार अच्छे से हिला लेंगे। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये मटर। मटर को भी ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, मैंने मटर को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसे लगभग चार पाँच मिनट के लिए हल्का सा सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। जब तक आपके मटर पक रहे हैं, तब तक आप पनीर को गर्म पानी के अंदर डालकर रख सकते हैं, जिससे कि आपके पनीर की सॉफ्टनेस जो है वो बरकरार रहे। अगर आपका पनीर हार्ड है तो आप इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं हमारे मटर को ग्रेवी के साथ पकते हुए। अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट एक चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और गरम मसाला डालने के बाद इसे दो चार मिनट और ढक्कन लगाकर पकाएँगे। ये देखिए, इसे ढक्कन लगाकर पकाते हुए लगभग आठ दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे ये डेढ़ ग्लास पानी। ये देखिए, मैंने इसमें डेढ़ ग्लास पानी डाल दिया है। अब हम इसे एक बार और अच्छे से हिला लेंगे और इसे हाई फ्लेम पर लगभग पाँच से दस मिनट के लिए पकने देंगे। अब हमें इसे हाई फ्लेम पर ही पकाना है क्योंकि हमारी मटर पहले से काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है और हमें इसका ढक्कन लगाकर ही इसे पकाना है। ये देखिए, सात आठ मिनट हो चुके हैं हमारी सब्ज़ी को हाई फ्लेम पर पकते हुए। अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर। पनीर डालने के बाद हम इसे पाँच मिनट और हाई फ्लेम पर पकाएँगे। इससे कि हमारे पनीर के क्यूब्स जो है वो साइज़ में डेढ़ गुना हो जाएँगे। हमें इस स्टेज पर इसे हाई फ्लेम पर ही पकाना होता है, मटर और पनीर डालने के बाद। हमारे matar paneer को हाई फ्लेम पर पकते हुए लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। पनीर डालने के बाद हमने इसे पाँच मिनट और हाई फ्लेम पर पकाया था अभी। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी वो पहले से काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। और आप पनीर के क्यूब्स भी देख पा रहे होंगे। पनीर की साइज़ पहले से डेढ़ गुना हो चुकी है। हमने जो साइज़ की थी उससे ये बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि आप देखेंगे कि matar paneer आधे घंटे बाद पहले से और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो बस इस स्टेज पर हम ऐड कर देंगे इसमें बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारा matar paneer बिल्कुल रेडी है। पंद्रह मिनट बाद मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी बताती हूँ कि ये कितना गाढ़ा हो गया है। फ़िलहाल ये परफेक्ट है, आपको इतना लिक्विड ही रखना है इस स्टेज पर। ये देखिए, हमारे matar paneer को बने हुए लगभग आधा घंटा हो गया है। आप देख सकते हैं कि ये पहले से कितना गाढ़ा हो गया है। ये बिल्कुल परफेक्ट है और सर्व करने के लिए पूरी तरह से रेडी है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। आपको मेरी matar paneer की ये शानदार रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप मेरे इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरी अदर रेसिपीज़ जानने के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर भी चेक कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.